अच्छा अब आजाओ, you can also construct a dictionary with a built-in dict function, अब आपको याद होगा जरो उन्हें set पड़ा था, तो set बनाने के लिए एक built-in function दाना, कौन सा set, इसी तरह dictionary बनाने के लिए भी हमारे पास एक built-in function होता है, किस तरह से dictionary में आपको कैसे बनाओंगा, देखो, इसके दो तरीके हमारे पास, ठीक है, पहला तरीका अगर मैं आपको यहाँ पर बताओ, ठीक है, बेसिकली तीन तरीके हैं, तो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, पहला, मैं आपको कहता हूँ, dict 5, और यहाँ पर अब मैं method क्या यूज़ करूँगा, dict, ठीक है, मतलब यह method है, dictionary बनाने के लिए, और अब मैं, dictionary बनाने के लिए, सबसे पहला काम क्या करते है, curly bracket open करते है, और सेम इसी तरह मैं कहता हूँ, कि भाई, A पर store हो जाए, अली, ठीक है, और एक और की बनाता हूँ, B इस पर store हो जाए, पर एक्जम्पल, आसिद, बस दो element बनाते हैं, ठीक है, और अब अगर मैं यहाँ पर आके, print करवाँ, dict 5 को, ठीक है, right click करते हैं, इसको run करते हैं, तो देखो, dictionary प्रिंट हो रही है, मतलब एक यह तरीका भी है, और अगर आप इसकी type भी पता करवाना चाहो, कि यह जो मैंने, बनाया है, dict 5, यह dictionary है या नहीं है, इसकी data type देखनी है, right click करो, run करो, तो आपको क्या दिखाएगा, class dict, मतलब एक यह तरीका भी है, dictionary बनाने का, dict function को यूज़ करके, ठीक है, फिर इसी function को यूज़ करके, दो तीन तरीके और भी, ठीक है, a list of tuple works well for this, मतलब देखो, यहां पर नहीं, एक बनाये dict 2, और dict का method यूज़ कर रहा हूँ, अब देखो, square bracket, square bracket मैं किसके साथ यूज़ करता हूँ, list के साथ, और उसका एक element मैं किससे represent कर रहा हूँ, tuple के through, मतलब list of tuples के through भी, मैं dictionary बना सकता हूँ, मतलब dict का function open किया, फिर square bracket, और फिर एक list बनाये, मैंने tuples की, तो यह क्या बन जाएगी, एक dictionary बन जाएगी, तो देखो, अगर मैं यहां पर implement करके दिखाऊँ आपको, मैं बनाता हूँ, यहां पर dict 2, और method यूज़ करूँगा dict, चाहिए, और अब मैं enter करके, यहां पर आगया हूँ, और इस तरह से अब मैं, square bracket open करता हूँ, और list of tuple बनाने के लिए, मैंने parenthesis open कर दी, अब मैं कह रहा हूँ, कि भाई, a पर store हो जाए, a पर store हो जाए, for example, अब देखो, यहां पर मैं colon का इस्तावाल नहीं करना, क्यों, क्योंकि यहां पर आप मैं, टपल बना रहा हूँ, एक list के अंदर, तो इसका मतलब, comma से पहले, जो हमारे पाद value है, वो की मानी जाएगी, ठीक है, और comma के बाद, जो हमारे पाद चीज़ है, वो value मानी जाएगी, और यह सारी conversion कौन कर देगा, dict का method कर देगा, मतलब देखो, अगर मैं यहां पर आप उसको copy करूँ, comma आएगा लाजमी, ठीक है, तीन मैं यहां पर बनाता हूँ, चाहिए इसको हम tap कर देते हैं, आगे ले आपने, देखो, यहां पर tap से कोई मसला नहीं हुगा, यहां रखना, और यह last वाले से मैं comma टा देता हूँ, ठीक है, मैं आप बी कर देता हूँ, इसकी value मैं आप अली कर देता हूँ, और यहां पर मैं आस्म कर देता हूँ, ठीक है, अब मैंने list of tuples के थूँ क्या बना लिया, एक dictionary बना लिया, तो इस तरह से भी आप कर सकते हूँ, तो अगर मैं यहां पर आऊ, इसको print करूँ हमारी dict2 को, ठीक है, राइट लिक करते हैं, इसको run करते हैं, ठीक है तो देखो, dictionary print हो रही है, बिल्कुल चाहिए, तो मतलब एक यह तरीका भी है, चाहिए, कि जिस तरीके से आप dictionary बना सकते हो, किस तरीके से list of tuples, dict के method के अंगर, चाहिए, एक यह तरीका है, ठीक है, फिर यहां पर आते हैं, फिर अगला तरीका है, अब देखो, अब अगला तरीका है, देखो, अगले तरीके में न, एक चीज आपको समझनी है, if the key values are simple strings, मतलब यह concept आप तब apply कर सकते हो, जब आपकी keys string values हो, सही है, characters हो, मतलब यहां पर क्या कह रहा है, they can be specified as keyword argument, so here is yet another way to define, मतलब यहां पर क्या हो रहा है, dict का method यूज किया, फिर a, b, c, string है न, और फिर अब देखो, अब मैं colon यूज नहीं कर रहा है, क्या यूज कर रहा हूँ, is equal यूज कर रहा हूँ, और उसके बाद जो भी value है, बो मैं क्लिक रहा हूँ, तो अगर मैं यहां पर हूँ, मैं यहां पर आके कहता हूँ, dict 3, ठीक है, और यहां पर dict का method यूज करना है, सही है, enter करके space बना लेते हैं, और यहां पर कहता हूँ, a, a के ओपर store कर रहा हूँ, for example, आदिल, ठीक है, और फिर b पर store कर रहा हूँ, for example, अली, ठीक है, और last मैं, C पर store कर रहा हूँ, for example, आसे, ठीक है, तो यह मैंने क्या बना ली, यह भी मैंने एक dictionary बना ली, ठीक है, तो अगर मैं यहां पर आके, इसको print कर वाँ, ठीक है, dict 3, और यहां पर आके, अगर मैं इसको run करूँ, ठीक है, ठीक है, तो देखो, dictionary आ रही है, अगर मैं, अब देखो, जब मैंने यहां पर dictionary बनाई थी, तब मैंने, यह जो कीस थी, इसको double quote में नहीं रखा था, लेकिन जब मैं इसको access करूँगा ना, तब मुझे double quote में रखना है, तो अगर मैं यहां पर आओ, इसको run करूँ अब, तो यह पर क्या है, आदिल है, आदिल मुझे यहां पर क्या हो रहा है, retrieve हो रहा है, मतलब यह भी एक तरीका है, dictionary बनाने का, ठीक है, इसको comment करते हैं, फिर आगे चलते हैं, अच्छा आप देखो, यह दोनों points हमने cover कर लिए, adding an entry to an existing dictionary, is simply a matter of assigning a new key, and value, मतलब, अगर मुझे, अपनी एक existing dictionary के अंदर, एक और element add करना है, जिस तरह मैंने surname add किया था, तो surname मैंने key लिखा था, उसकी value दे दी थी, तो वो मेरी dictionary के अंदर क्या हो गया था, add हो गया था, चाहिए है, फिर second point, if you want to update an entry, you can just assign a new value to an existing key, मतलब, name था न, पहले अली था, अली की जगा मैंने असद कर दिया था, साहिए है, मतलब, अली हमारे पास existing value थी, और फिर उसकी जगा मैंने एक new value अपडेट कर दिया थी, यह काम मैंने नीचे किया था, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, यह रेखो, यह काम में क्या कर रहा था, यह तो मैं एक new surname add कर रहा था, इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पे आते हैं, इसको uncomment में करता हूँ, सही है, मतलब, इस point में क्या हो रहा था, देखो, यह तो मैंने dictionary बनाए थी, to, इसके अंदर, surname नहीं था, तो मैंने इसके अंदर, surname इस तरह से add कर दिया था, ठीक है, लेकिन अगर मुझे, मतलब यह आपको run करके, इसके अगर मैं दिखाऊं, तो देखो, यह surname add हो गया, तो यह तो था पहला point, लेकिन आप मुझे अगर update करना है, तो मैं आप मुझे अगर अपडेट करना है, नेम की जगा क्या है, नेम की जगा अली है ना, उसकी जगा आप क्या कर दो, असद कर दो, तो आप अगर मैं dig to print करवा हूँ, तो आप इज़र देखता हूँ, पहले नेम में अली था, फिर नेम में असद था, ठीक है, तो इस तरह से भी आप कर सकते हूँ, फिर आगे चलते हैं, अब देखो, delete dictionary elements, ठीक है, आप किसकी बात कर रहा है, dictionary के elements को delete करने की बात कर रहा है, अब देखो, you can either remove individual dictionary elements, और clear the entire contents of our dictionary, मतलब, आप dictionary का एक element भी remove कर सकते हो, या आप पूरी dictionary भी clear कर सकते हो, किस तरह से देखो, मैं आप आता हूँ, मेरे पाँ ये एक dictionary है न, ठीक है, डिक 2 के नाम से, ठीक है, और इसके अंदर अब मैं कहता हूँ, मुझे वो जो name है न, ये जो name वाला element है, ये मुझे delete करना है, ठीक है, तो देखो, अगर मैं अभी यहाँ पर आके इसको print करूँ, डिक 2 को, और यहाँ पर आके इसको run करें, तो देखो, अभी name दिखा रहा है, लेकिन, अब मैं name को delete करता हूँ, तो मैं keyword use करूँगा, डेल का, और इसके आगे मैं, डिक 2, ठीक है, और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर क्या कर दूँँगा, हमारी key का, मतलब name की key और उसकी value मैं delete करना चाहना हूँ, तो अब अगर मैं यहाँ पर आके, डिक 2 को print करवाँ, ठीक है, राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं, तो आप यहाँ पर देखो, अब देखो, उपर जो मैं print करवारा था, डिलीट करने से पहले, यहाँ पर name है, लेकिन अगर आप यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर name क्या हो चुका है, डिलीट हो चुका है, ठीक है, तो इस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं, शाहिए, यू केन आल्सो डिलीट एंटायर डिक्सिनरी इन सिंगल ऑपरिशन, मतलब अभी एक एलिमेंट डिलीट किया, आप पूरी की पूरी डिक्सिनरी भी डिलीट कर सकते हैं, अब देखो, इसको आगे देखते हैं, अब देखो, जब मुझे एक एलिमेंट रिमूफ करना था, तो मैंने क्या किया, डेल का कीवर्ट, फिर डिक्ट और उसकी की जिसको मुझे डिलीट करवाना है, तो ये क्या करेगा, रिमूफ एंट्री विद इनेम, जो अभी हमने किया, फिर देखो, डिक्ट.clear, अब ये क्लियर का मैसट क्या करेगा, रिमूफ ओल एंट्री इंट्री इंट्सिनरी, तो अगर मैं यहां पर आता हूं इसको कमेंट करता हूं और अब मैं यहां पर कहता हूं यह जो डिक 2 है यह क्या हो जाए तो इसका मतलब यहां पर अगर जब मैं इसे प्रिंट करवाओंगा तो आप रिजल्ट करता हूं तो देखो यहां पर हमें क्या रिजल्ट आ रहा है ए तो इस तरह से भी कर सकते हो फिर यहां पर देखो अगर आपने यूज़ नहीं करना तो आप डेल का कीवर्ड यूज़ करो और उसके बाद डिक्शनरी का नाम रखो तो अगर मैं यहां पर आए तो अगर मैं यहां पर आके इसको कमेंट करता हूँ बलके सिर्फ इसको कमेंट करते हैं क्लियर वाले मैथट को और यहां पर देखो मैं डेल और यहां पर आके मैं डिक्टू मतलब इस पॉइंट मेरी पूरी डिक्शनरी डिलीट हो जाएगी और उसके बाद अगर मैं एक्सिस करने ही कोशिच करूँगा तो रिजल देखना और यहाँ पे जब मैं उसे एक्सिस करने ही कोशिश कर रहा हूं तो क्या कह रहा है डिक टू इस नॉट डिफाइन आप एक चीज नोटिस करो जब मैंने डेल यूज किया तब उसमें मुझे एरर दिखाया लेकिन जब मैं क्लेर यूज कर रहा था तब मुझे एरर नहीं कि पर यहां पे देखो एक मैथहल जो अनुए पड़ाता पॉ टीक है बॉप मैथट कि के स्गयों करता हूं और नहीं पर क्या ने किया तक है हिसमें आप डॉट और चरह करता हूं तिक fps नेorse कि की को आप क्या करतो आ पो तो अगर मैं यहां पर आओं और राइट क्लिक करूं और अब इसको रन करूं तो यहां पर देखो यह जो पहली आपके पास डिशनरी प्रिंट और यह इसमें नेम है लेकिन जब मैंने पॉप किया नेम को तो यह जो second आपके पास है इसके अंदर वो name की key और उसकी value मौजूद नहीं है ठीक है मतलब pop में आप define कर सकते हो key कि कौन सी key आपको value delete करनी है लेकिन अगर आप चा रहे हो यहां पर देखो हमारे पास एक और होता है इसको मैं comment करता हूं हमारे पस एक और method होता है पॉप आइटम क्या करता है देखो मैं यहाँ पर आता हूं मैं कहता हूं डिक टू डॉट पॉप आइटम के अंदर कोई argument नहीं आई ठीक है मैं यहाँ पर आके सको run करता हूं तो आप जाल देखो आप आइटम ने क्या किया जो आखरी था मतलब यहाँ प मतलब पॉप आइटम क्या कर रहा है आपकी dictionary का जो last element है उसको क्या कर रहा है remove कर रहा है ठीक है एक इसका यह point है ठीक है फिर आगे चलते हैं अब यहाँ पर देखो क्या कह रहा है dictionary values have no restrictions ठीक है इसका मतलब के dictionary के अंदर जो हम values देते हैं ठीक है key value pair होता है और उसके अंदर जो हम values देते हैं मतलब उन values के ओपर कोई भी restriction नहीं है इसका मतलब यहाँ पी क्या कर रहा है second point में they can be any arbitrary python object either standard objects और user defined objects इसका मतलब यहाँ पे objects मतलब data type की बात कर रहा है ठीक है मतलब जो dictionary को आप values देते हो वो किसी भी data type की हो सकती है उसमें कोई restriction आपके पास नहीं है जरो सकता है float ठीक है यहाँ तक के आपके पास और जितने भी objects हैं जो आप खुद बनाते हो यह जो predefined होते हैं वो भी आप इनकी values के अंदर रख सकते हो ठीक है एक यह point है फिर यहाँ पर देखो however same is not true for the keys मतलब देखो हमने क्या पढ़ा था कि dictionary की जो values होती है उनको हम change कर स होती है मतलब keys एक डवा मैंने define कर दी उन keys को मैं change नहीं कर सकता हूँ लेकिन उनकी keys के उसके उपर जो values है मैं उनको change कर सकता हूँ ठीक है जो values हैं dictionary की दीक Three Garden की नहीं values को मैं change कर सकता हूँ क्योंकि values mutable होती है लेकिन उसकी जो keys है वो immutable होती है लेकिन keys भी किसी भी data type की he SAC है honest मतलब keys और values में एक चीज common क्या है कि keys भी किसी भी data type की हो सकती है भी आप बना सकते हो आप उसके string की की भी बना सकते है और जो data type आप चाओ वो बना सकते हों बट एक डिफ्रेंस क्या है कि कीज को आप चेंग नहीं कर सकते हैं तो इसका यह पॉइंट है अब देखो इसका मतलब इसका मतलब देखो मैं आपर आता हूं ठीक है पाइचाम में आते हैं और यहां पर जाते हैं मैं एक और डिक्सनर यहां पर बनाता हूं ऐसका नाम में रखता हूं रखता हूं और professor के लिए उसके अपर चंड गराता हूं अनस एक और की बनाता हूं मैं C इसके उपर मैं स्टोर करवाता हूं फॉर एक जान्पल नास से ठीक है यह मैंने एक डिक्शनरी बनाई है अब इसका मतलब यहां पे क्या कह रहा था कि एक की के उपर आप मल्टिपल वैल्यू स्टोर नहीं करवा सकते हैं इसका मतलब कि देखो एक के उपर मैंने अभी क्या स्टोर करवा है जैन ठीक है मतलब एक वैल्यू मैं करवा चुका हूं स्टोर मतलब मैं दूसरी एक के उपर नहीं कर सकता तो अगर मैं यहां पर सबसे एंड में मैं यहां पर कहता हूँ कि बई एक उपर मैं असाइंग करवा लेता हूं फॉर एक्जम्पल आसि ठीक है तो अब रिजल्ट देखना क्या एगा ठीक है मैं अगर यहां पर इस डिक्षिनरी को प्रिट करवाऊ करूं फीक है और मैं उपन कहता हूं ठीक है और यहां पर आके अगर मैं इसके उपर क्लिक करूं और इसको रंड करूं तो आप रिजल देखा है किया आप तें मैं ने एक के उपर क्या स्टोर करवा दिया था आसिम इसका मतलब जो सबसे last में मतलब जो current जो भी उस key को latest value मिलेगी वो उसी को accept करेगा मतलब मैंने शुरू में क्या किया था एक के उपर मैंने जैन store करवाया था फिर एक के उपर मैं आजसे इस store करवा रहा था अब multiple values तो एक key के उपर store हो नहीं सकती ठीक है तो जो मैं last store करवा रहा था जो मैंने current मतलब जो मैंने latest value store करवाई थी इसने उसी को accept किया मतलब a के उपर उसने आसिम store किया इसने a के उपर जैन को ignore कर दिया ठीक है एक ये भी इसका point है याद रखना लेकिन अगर मैं आसे ये a के उपर आसिम ये हटा दूँ और अब अगर मैं या पर आके run करूँ तो हमें क्या result मिलेगा a के उपर जैनी मिलेगा ठीक है तो एक ये भी point है साहिए मतलब या पर क्या कह रहा है more than one entry per key is not allowed मतलब एक की के उपर आप multiple values नहीं डाल सकते फिर दूसरा this means no duplicate keys allowed इसका मतलब एक मैंने एक दफ़ा दे दिया मैं उसको दुबारा नहीं दे सकता ठीक है एक इसका ये point है फिर देखो when duplicate keys are encountered मतलब अगर उसको duplicate key मिल जाती है dictionary के अंदर तो वह क्या करेगा the last assignment wins इसका मतलब अगर उसे duplicate value मिल गई है तो वह assignment जो आपने सबसे latest की होगी current की होगी वो जीट जाएगी ठीक है मतलब हमारे case में आपे क्या हो रहा था मैं Ctrl-Z करूँ मैंने यहां पर last assignment क्या दी थी एक को आसिम दिया था तो आसिम ही हमारे पास आ रहा था ना जैन नहीं आ रहा था ठीक है तो यह point यहां पर समझाना चाहरा है ठीक है तो यहां पर इसको मैं वापिस अटा देता हूं ठीक है तो एक dictionary का यह point है फिर देखो दूसरा क्या point है keys must be immutable इसका मतलब आप values को तो change कर सकते हो मतलब जो key value pair में जो values store करवाते है values आप change कर सकते हो ठीक है आप keys को change नहीं कर सकते इसका मतलब मैं चाहरा हूं कि यह जो मेरे पास a है न एक key बनाई है मैंने मैं बाद में जाके इसको change कर दूँ तो वो मैं नहीं कर सकता यह हम lecture के starting में देख चुके थे ठीक है अब देखो the interpreter raises the exception कौन सी exception key error when a dictionary is accessed with either an undefined key or by a numeric index मतलब देखो मैं dictionary को access कैसे करता हूँ उसकी key लेकिन मैं एक ऐसी key के साथ उसको access करने ही कोशिश करना हूँ जो हमारी dictionary में मौझूर दी नहीं है तो तब कौन सी exception आती है key error ठीक है देखो मेरे हाँ पे keys कितनी है a b और c लेकिन मैं कहता हूँ कि आप मुझे d की key के ओपर कौन सा data वो दिखाओ तो d की key तो हमारे पास है ही नहीं तो अगर मैं यहाँ पर आके right click करूं और run करूं तो हमें exception दिखाएगा कौन सी exception दिखा रहा है key error फिर इसी तरह मैंने क्या पताया थ इसका dictionary को आप index के two access नहीं कर सकते मतलब अगर मैं यहाँ पर zero दूँ ठीक है मतलब key की जगा मैं index twice access कर रहा हूं तो अगर मैं यहाँ पर आके run करूं इसको तो अभी देखो हमारे पास कौन सा error आ रहा है y key error क्योंकिक जीरो के नाम से कोई key मौजूद नहीं है और वो इसको इंडेक्स कंसिडर नहीं करता ठीक है एक तो इसका यह point है फिर आगे चलते हैं अब देखो हमारे पास dictionary के साथ भी कुछ built-in functions आते हैं एक alien मतलब length मालूम करने के लिए तो अगर मैं यहाँ पर आओ मैं कहता हूं कि भाई इस dictionary की मुझे length बताओ तो हमारे पास एक method होता है alien किक है और alien के अंदर मैं रख देता हूं अपना यह डिक्ट वन तो मुझे बताओ कितने कितनी length है इस dictionary की 3 सही है क्योंकि key value pair एक value एक length मानी जाती है तो अगर मैं यहाँ पर किसको run करूं तो देखो तीन elements है ना A B और C तो हमारे पास कितनी length दिखा रहा है ठीक है एक इसका हमारे पास दूसरा method है हमारे पास str अब यह str method हम क्यों use करते हैं अगर मुझे अपनी dictionary को string में convert करना है तो मैं use करता हूं str का method किस तरह से देखो मैं आ पर आता हूं मैं आपर कहता हूं मैं एक स्ट्रिंग मना रहा हूं जिसका नाम रख रहा हूं str1 और मैं कह रहा हूं इस str1 के अंदर जो हमारे dictionary इसको मैं बेज रहा हूं मतलब हमारी जो डेट माने स्ट्रिंग में कण्वर्ट करके एस्टी आर वन के पास बेज रहा हूं और अगर मैं यहाँ पर आके इस टीर वन को प्रिंट करूं तो आप देखो अब आपको यह रिजल्ट उसी तरह से लग रहा है कि यह डिक्शनरी नहीं है यह स्ट्रिंग है किस तरह से देखो अगर मैं इस str1 के उपर यह की अप्लाय करूं तो अब आप एरर देखना क्या है मैं राइट लिक करता हूं इसको अब देखो एरर क्या कह रहा है इस ट्रिंग इंडायसीज मस्क भी इंटीजर क्योंकि अब यह जो हमारे पार एस्ट्र यह डिक्शनरी नहीं है बलके यह इस ट्रिंग है और अगर इस ट्रिंग को मुझे एक्सिस करना होता है तो मैं इंडेक जीरो लुकेशन पर क्या है स्टार्टिंग कर ली रॉकेट इसका मतलब अगर मैं यहां पर आके इसको रन करूं तो मुझे क्या मिलेगा सिंगल अब देखो यह जो हम मर्डबल कोट देते हैं और जब मैं इसको चैन्सोल पर देखता हूं तो वह किस से रिप्लेस हो जाता ह सिंगल कोट से रिप्लेस हो जाता है ठीक है तो मतलब इस तरह से आप क्या कर सकते हो str का method यूज करके अपनी dictionary को string में convert करवा सकते हो ठीक है एक यह point है फिर यहाँ पर आते हैं और फिर यह वाला method मतलब alien और type method तो हमने हर collection के साथ यूज किया है type क्या करेगा उसकी type बताएगा कि dictionary मतलब जो variable है dict1 इसकी type क्या है इसकी type dictionary है तो अगर मैं यहाँ पर आके print करवा हूँ और मैं यहाँ पर लिखता हूँ type और इसके अंदर में आप देखो कुछ और methods है देखो एक method है dict.copy यह क्या करेगा returns a shallow copy of dictionary मतलब जो भी dictionary के आप copy बनाना चाहरे हो आप यह वाला method copy use करोंगे किस तरह से देखो मैं आपर आता हूँ मैं कहता हूँ यह में पर dict1 है न इसकी मुझे copy बनाने तो मैं आपर कहता हूँ मैं एक variable बनाता हूँ dict2 और यहाँ पर आके मैं कहता हूँ हमारे पाए एक class कौन सी है dict ठीक है इसका एक method है copy ठीक है बलके मैं आपर कहता हूँ dict1 सही है क्योंकि इस dict1 की मुझे copy चाहिए न तो मैं कहा रहा हूँ dict1 की एक copy आप return कर दो किसको dict2 को तो अगर मैं यहाँ पर आऊ और मैं print करवा हूँ इस dict2 को सही है dictionary 2 को और right click करते है आप आके run करते है तो देखो वाई पूरी की पूरी dictionary आपके पास return हो रही है ठीक है जो dict1 में था मतलब अगर मैं dict2 पे आपके की apply करूँ A तो A पर क्या store किया था मैंने जैन तो मतलब यहाँ पर अगर run करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा जैन तो मतलब copy के method के through मतलब जिस dictionary को आपने copy करना है उसका नाम लिखो फिर उसके साथ copy का method और उसको return करवा लो किसी दूसरी डिक्सिनरी में तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो dictionary को copy कर सकते हो फिर आगे चलते हैं फिर देखो अगला method है dict.keys वही देखो keys और values दो चीज़ है ना अगर मुझे सिर्फ keys return करवानी है तो मैं dict.keys यूज़ करूँगा देखो मैं यह पर आता हूँ print का method और मैं यह आपर कहता हूँ यह जो dict1 है इसकी सिर्फ keys मुझे print करवाँ साहिए तो अब अगर मैं यहां पर आके इसको run कर रहा हूँ तो देखो क्या दिखा रहा है keys कितनी है मेरे पास तीन है ना a b और c तो कितनी keys दिखा रहा है a b और c अब इसी तरह अगर मुझे keys नहीं मुझे अब सिर्फ values देखनी है तो मैं कौन सा method यूज़ करूंगा डॉट वैल्यूज बस तो अब यह क्या करेगा अब यह keys नहीं अब यह सिर्फ हमें क्या return करवाएगा वैल्यूज रिटरन करवाएगा और वैल्यूज क्या थी जैन अनस और नासिर ठीक है तो एक इसका यह point है ठीक है तो यह दो method से हमारे पास keys और values फिर आजाओ एक method है हमारे पास sorted ठीक है sorted का function क्या करेगा कि जो भी हमारी list है उसको sort करेगा लेकिन keys के according ठीक है इसको जड़ा देखना मैं आपर आता हूं print का method में लिखता हूं और मैं आपर method यूज करता हूं sorted और इसके अंदर मैं पास करूंगा dict1 तो अभी आप देखना ही क्या करेगा अच्छा बलक्के अभी एक चीज नोटिस करो मेरी जो keys है वो तो sorted ही है न मैं इनका order change करता हूं मैं starting में C कर देता हूं ठीक है फिर B कर देता हूं यहां पर A कर देता हूं और last में मैं C की जगा B कर देता हूं मतलब यह sorted नहीं है तो अगर मैं यहां पर आके right click करूं और इसको run करूं अब देखो यह क्या कर रहा है यह सिर्फ हमारी keys को sort कर रहा है अगर अब मुझे values को sort करना है तो dict1 dot क्या कर हूं हमें values और अब अगर मैं यहां पर आके run करूं तो देखो क्या रहा है अनस नासिर और जैन ठीक है मतलब A to Z हमारे पास sorting हो रही है तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो sort it का method use कर के sorting कर सकते हूं ठीक है यहां पर हमारे पास एक और method होता है वो भी आगे आएगा लेकिन मै पास एक method होता है डिक one.items ठीक है यह items का एक method होता है ठीक है यह दोनों चीज़े return करेगा आपको keys भी return करेगा और values भी return करेगा ठीक है मैं यहां पर आता हूं अच्छा यह एक और bracket लगेगा ठीक है तो यहां पर आता है इसको run करते हैं अब देखो A B और C देखे हो आप इसने क्या करवाया आपके पास sorting करवाई हुए ठीक है तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो sorted का method use करके अपने dictionary के items को चाहे वो keys हो या values हो उसको sort करवा सकते हो ठीक है फिर आगे चलते है ठीक है चार methods यह हो गए अब देखो हमारी पास एक और method होता है from keys अब देखो यह method थो मैं आपे बनाता हूँ for example एक list ठीक है एक मैं sequence बना रहा हूँ ठीक है और वो sequence होगा एक list मैं आपे कहता हूँ list का पहला item है A, दूसरा item है B और तीसरा item है हमारे पास C, सही है अब मैं कह रहा हूँ एक dictionary बनाओ उसका नाम रखो dict1 और मैं आपे कह रहा हूँ हमारे पार यह dict class है इसका एक method होता है from keys कौनसा method है from keys इसके अंदर मैं क्या pass कर देता हूँ यह जो मैंने sequence बना है अब देखो यह जो sequence है ना किक है यह मैंने किसको pass कर दिया from keys के method को अब from keys पता क्या करेगा यह जो मैंने sequence pass क्या है इसको as a keys convert करेगा और कहां पे भेज़ देगा Dict 1 के पाँ बेचने जा मतलब अगर मैं Dict 1 को Print करवाओं तो आप result बेखना हूं Dict 1 को मैं Print करवाता हूं और अब आप result बेखना हूं देखो क्या आ रहा है इनकी Keys पर Notice करो A, B और C मतलब Keys उसने कहाँ से लिए Sequence से और Sequence मतलब एक List है इसके अंदर मैंने क्या लिखा था A, B और C इसका मतलब इसने सीक्वेस में से कीज को पिक किया और उसको डिक्षिनरी में कनवर्ट करके कीज की जगा पे रख दिया सही है? लेकिन देखो वैल्यूस की जगा पे क्या आ रहा है? वैल्यूस की जगा पे आ रहा है अब अगर मुझे वैल्यूस भी सेट करनी है ठीक है? तो मैं आ पे आता हूँ ये जो सीक्वेस मैंने दिया है ना फ्रॉम कीज के मैतड में मैं कॉमा लगाता हूँ इसके बाद मुझे क्या रखना है? ठीक है? मतलब मुझे A, B और C की की पे कौन सी वैल्यू रखनी है? मैं कह देता हूँ मुझे वैल्यू रखनी है आदिल तो अब क्या होगा? कि फ्रॉम कीज क्या करेगा? कि कीज कहां से लेगा? इस सीक्वेस में से मतलब कीज लेगा यहां से और वैल्यू कौन सी लेगा? आदिल और इन तीनों कीज पे क्या स्टोर करवा देगा? आदिल स्टोर करवा देगा एस अब वैल्यू तो अगर मैं यहां पैक इसको रण करूँ तो बहाँ पर पर जल देखना हूँ अब देखो A के उपर भी आदिल है, B के उपर भी आदिल है, C के उपर भी आदिल है मतलब देखो यह फ्रॉम कीज का मेतट हम कभ यूज करते हैं जब हमें कीज किसी और सीक्वेस से चाहिए होती है और सारी कीज पे जब हमें एक ही वैल्यू सेट करवानी हूँ तब हम इस फ्रॉम कीज के मेतट को यूज करते हैं मतलब मैं ऐसा नहीं कर सकता कि हर कीज पे अलग अलग वैल्यू सेट करवानी होगी तब मैं यूज करता हूँ फ्रॉम कीज का मेतट सही है अगर ऐसी कोई condition नहीं है तब आप इस method को यूज नहीं करोगें सही है मतलब from keys के पहले argument में कोई भी sequence आएगा आप देखो sequence ज़रूरी नहीं है list वो आपके पाद अधिस से अभी यहाँ प्रेजल्ट आपको दिखा रहा यह आप सैंग्स कर्दी आप अगर मैं यहाँ प्रेजल्ट में और वही हे और टो precisely परցण पजहें आपके पास from keys के method था ठीक है फिर इसको comment करते हैं आगे चलते हैं ठीक है आप यहीं कह रहा है the method from keys creates a new dictionary with keys from sequence मतलब जो भी आप sequence provide करोगे उससे related एक dictionary बना के देगा and value set to value मतलब यह जो भी आप second argument में value दोगे एक value single value वह इंच सब की value पर क्या कर देगा set कर देगा ठीक है और यह index लिखा वाई जो भी हमने यूज किया अब आजाओ एक और method है हमारे पास get अब देखो get क्या कह रहा है the method get returns a value for the given key इसका मतलब मैं आपर आके अगर आपको दिखाओ देखो मेरे पास यह dictionary है dict1 ठीक है मैं आपर कहता हूं मैं इसका sequence set कर देता हूं a b और last में आजएगा मारे पास c ठीक है और मैं आपर आता हूं मैं आपर print करवाता हूं मैं कहता हूं dict1 के अंदर से मुझे get करनी है कौनसी की एक की की सही है यहाँ पे आके right click करता हूं run करते हैं तो देखो एक की की के ओपर क्या है जैंद लेकिन यह काल तो मैं पहले भी कर रहा था ठीक है देखो पहले कैसे कर रहा था मैं यहां पर आके comment करता हूँ मैं print करता हूँ और मैं यहां पर direct dict1 रखता हूँ ठीक है और यहां पर मैं कौन सी key pass कर देता हूँ ठीक है तो अगर मैं यहां पर आके run कर रहा हूँ ठीक है तो अब भी तो मुझे वही result मिलेगा जहन तो get के method और इस तरह सी जो मैं access कर रहा हूँ इसमें फर्क क्या है अगर मैं इस तरह से access कर रहा हूँ और अगर मैं यहां पर कोई aci key देता हूँ जो मौझूद ही नहीं सही है देखो मैं यहां पर आके right click करता हूँ run करता हूँ तो क्या message आता है key error की exception आती है लेकिन अगर मैं get के method के थूँ यह काम कर रहा हूँ मतलब अगर मैं get के method के थूँ एक aci key get करना चाहरा हूँ जो मौझूद ही नहीं है तो हमारे पास exception नहीं आएगी देखो मैं run करता हूँ देखो हमारे पर message क्या रहा है none मतलब exception नहीं आएग एक message आ रहा है none और देखो यह जो message आ रहा है ना none इसको आप change भी कर सकते हो मतलब आप चाहरे हो none का message ना है मेरी मर्जी का कोई message आए तो आप क्या करो यह तो get का method है ना इसके पहले argument में तो आएगा key और दूसरे argument में आप अपना message set कर सकते हूँ दूसरे argument में अपना default message set कर लेता हूँ not found चाहिए तो इसका मतलब अब अगर d key key नहीं मिलेगी तो message क्या आएगा not found तो देखो अगर मैं यहां पर आके right click करूँ और इसको run करूँ तो देखो क्या message आ रहा है not found क्योंकि d key key कि हमारे पास मौजूद नहीं है अच्छा अगर मैं यह दे दूँ यह वाली key तो मौजूद है ना तो इस key पर जो data है वो display होगा मतलब not found का message नहीं आए ठीक है हमारे पास एक method यह भी use होता है dictionary के साथ फिर आगे चलते है अब देखो items items का method मैंने अभी आपको बताया items का method क्या करता है returns a list of tuples containing the key value pair मतलब अगर आप items के थूँ अपनी dictionary को return करवाना चाह रहे हो तो वो किस form में return करता है list of tuples की form में return करता है किस तरह से देखो देखो मैंने यह list बनाएगी न dict1 मैं आपर आता हूँ मैं कहता हूँ मुझे print करवाओ dict1.items तो आप देखना यह print किस तरह से करवाएगा मैं right click करता हूँ run करता हूँ अब देखो यह रेखो इसने list बनाई वी है यहां से लेके यहां तक यह पूरी क्या है एक list है कैसे पता चल रहा है कि यह list है आपके पास square bracket से start हुआ आवा है और देखो जो एक item है dictionary का उसको एक tuple से represent किया है और कितने tuples बनाएवे तीन tuples बनाएवे और देखो tuple के अंदर जो पहला item है left side का वो की है और comma के बाद जो data है वो value है तो इस तरह से यह items का method क्या करवाता है data return करवाता है मतलब दोनों चीज़े return करवाता है ठीक है एक इसका यह point है तो देखो यह पर यह ही कह रहा है the first item in each tuple is the key मतलब हर tuple में जो पहला item होगा वो key होगा और जो second item होगा वो key की value होगे ठीक है एक यह point है अच्छा अब आजाओ अगर मुझे for loop के through अपनी dictionary को access करना है क्योंकि अभी तक मैं जो access कर रहा था वो किसी particular key के according access कर रहा था मैं for loop के through access नहीं कर रहा था तो हमारे पास कुछ चीज़े हैं ठीक है मैं आपे आता हूं मतलब for loop के through अगर मुझे access करना है dictionary को कुछ तरीके हैं वो मैं आपे दिखाता हूं ठीक है देखो मैं आपे आता हूं for loop start करता हूं और मैं एक variable बनाता हूं i और मैं data कहां से ले रहा हूं dict1 से मतलब dict1 हमारे पास collection हो गई इसका item i के पास जाएगा और i को मैं करवा देता हूं print ठीक है लेकिन अब देखो अभी dict1 से मैं क्या ले रहा हूं keys ले रहा हूं या value ले रहा हूं यह मुझे नहीं पता देखो अगर मैं यहां पर run करता हूं तो आप result देख रहा हूं तो अभी भी मुझे वाई result मिलेगा abc मतला मेरी keys के नाम मिलेंगे ठीक है लेकिन अगर मुझे keys प्रिंट नहीं करवानी उसकी values प्रिंट करवानी है तो मैं क्या कहूंगा यहां पर dict1.values तो अब अगर मैं यहां पर आके run करूं तो मतलब सबसे पहले zen जाएगा i के पास और zen प्रिंट हो जाएगा फिर zen के बाद anas यहां से उठके i के पास जाएगा और प्रिंट हो जाएगा और अगर मैं यहां पर आके run करूं तो क्या प्रिंट होगा मुझे zen anas और आमिर ठीक है अच्छा अगर दोनों चीज़े चाहिए अभी तो मैं यहां तो सिर्फ keys ले रहा था यहां वैल्यू ले रहा था तो दोनों चीज़े चाहिए तो अभी मैंने कौन सा method बताया आपको items यह दोनों चीज़े return करेंगा आप देखो दो चीज़े return कर रहा है एक key और एक value तो उसको accept करने के लिए मैं आपर दो variables बनाता हूं एक i बना लेता हूं और एक j बना लेता हूं ठीक है तो आप i के पास क्या है i के पास अब हमारे पास होगी i i के पास होगी keys और j के पास क्या होगी उसकी values तो आप अगर मैं यहां पर आकर करो और रंट करो तो आप उजल देए तो देखो a, b और c अब देखो i जो print हो रहा है उसमें सारी keys हो रही है और j जो print करवा रहा है वो सारी values करवा रहा है तो मतलब इस तरह से यह तीन तरीके आपके पास कि अगर आपको से keys print करवानी है या values print करवानी है दोनों चीज़े print करवानी है तो आपके पास यह तीन तरीके है ठीक है देखो यहां पर यही कह रहा है अगर आपको values print करवानी है तो आप values का method यूज करोगे ठीक है और अगर आपको keys print करवानी है तो keys का method method यूज़ करोगे लेकिन अगर आपको दोनों चीज़े एक्सिस करवानी है तो आप आइटम्स का method यूज़ करोगे और उसके साथ साथ variables भी दो बनाओगे साहिए i में keys आदेंगी और j में उसकी value आदेंगी चीक है